सभी साथियों को क्रांतिकारी जय भीम। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूं आपके साथ अमित गौतम। तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि बाबा रामदेव ने हमको जो आतंकवादी कहा है, मैं उनसे कहना चाहता हूं कि आतंकवादी जो हमको कहा है वो किस बेस पे कहा है, ठीक है। वामन मेश्राम जी ने उनको नोटिस तो दे दिया है, लेकिन फिर भी मैं पूछना चाहता हूं कि आतंकवादी किस बेस पर कहा है। देखिए, अगर पाखंडवाद के खिलाफ बोलना, ठीक है, अगर जातिवाद के खिलाफ बोलना और अगर संविधान बचाने के लिए लड़ना आतंकवाद है, तो हम आतंकवादी हैं, जो करना है कर लो, ठीक है। और हमको बोलते हैं कि ये जो है वैचारिक आतंकवादी हैं, मतलब all the person of scheduled caste, scheduled tribes वो are the supporter of Baba Saheb, वो are the supporter of Ramaswamy Periyar, these all are the person of intellectual terrorist. मतलब ये सब लोग जो हैं वैचारिक आतंकवादी हैं, मतलब हमको आतंकवादी बोला। तो मैं दोबारा कह रहा हूँ, देखिए, अगर आप हमको आतंकवादी बोल रहे हैं, ठीक है, तो बहुजन समाज का बच्चा बच्चा आतंकवादी है, ठीक है। हर महिला जो बहुजन मूवमेंट से जुड़ी हुई है वो आतंकवादी है। जाल दीजिए, डाल दीजिए हमको जेल में, जो करना है कर लीजिए, हम आतंकवादी हैं। और सुनो, तुम्हारे आतंकवाद के टैग देने से तुम सोच रहे हो कि हम अपना मिशन छोड़ के भाग जाएंगे, तो बिल्कुल नहीं भागने वाले हैं। हमने इस मिशन में पैर रख दिया है तो रख दिया है, हम लड़ते रहेंगे और आवाज़ उठाते रहेंगे, चाहे तुम आतंकवादी बोलो या कुछ भी बोलो, हमें लड़ना है तुम्हारे खिलाफ, इस पाखंडवाद के खिलाफ, और संविधान को बचाना है, ठीक है। अगर संविधान को बचाना आतंकवाद है तो हम आतंकवादी हैं। और दोस्तों, ये किसी ने कहा, आपको पता है, ये, ये बाबा रामदेव, ठीक है, बाबा रामदेव मत कहिए, एक व्यापारी हैं, हिंदुस्तान के व्यापारी हैं, जो कहते हैं कि योग से, हम्म, योग गुरु भी हैं, ये कहते हैं कि योग से सारे रोग ठीक हो जाते हैं। इनकी आंख तो आज तक ठीक हुई नहीं, क्यों नहीं हुई? हाँ, ये कहते हैं कि योग से ही सारे रोग ठीक हो जाते हैं, तो इतनी दवाइयाँ क्यों बना रहे हैं? दवाइयाँ क्यों बना रहे हो? रोग से, योग से रोग ठीक करो ना। सोचने वाली बात है, अपने दिमाग को ऐसे लोगों के चंगुल से निकल जाइए जो जो इनके सपोर्टर हैं, ठीक है। मैं उनको भी कहना चाहता हूं कि आप इनके चंगुल में गलत पड़े हैं, ठीक है। ये हरियाणा के बाबा हमको सिखाएंगे, हम्म, अंबेडकर वादियों को सिखाएंगे कि क्या होता है टेररिज्म, क्या होता है। अरे हमको आतंकवादी बोल के तुम हमको जेल में डलवाना चाहते हो, हमको देश से अलग करना चाहते हो। सुनो, ये देश हमारा है, हमारे बाप का है, हम कहीं नहीं जाने वाले। हमको आतंकवादी बोलो या कुछ भी बोलो, ठीक है, हम इस देश में रहेंगे, पाखंडवाद के खिलाफ लड़ते रहेंगे, संविधान बचाने के लिए लड़ते रहेंगे। जो करना है कर लेना, ठीक है। सभी साथियों को क्रांतिकारी जय भीम।